रायपुर लोकसभा के मतदाताओं को जागरूक करने के लिए स्वीप बाइक रैली निकाली गई। जाबो संगी मतदान करे बर गीत की धुन के साथ ये रैली कलेक्ट्रेट से शुरू होकर आरंग पहुँची और वहाँ से अभनपुर होते हुए पुनः कलेक्ट्रेट पहुँची। शुरुआत में रैली को Lok Sabha observer Asthanand Pathak, expenditure observer Ranvijay और अतिरिक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नीलेश क्षीरसागर ने संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया, जिसमें करीब हजार की संख्या में बाइक और स्कूटर सवार सहभागिता दी। रायपुर कलेक्टर डॉक्टर गौरव सिंह ने पूरे आयोजन पर रोशनी डाली है।
हम शत प्रतिशत मतदान की अपील कर रहे हैं, इसलिए पूरी जिला निर्वाचन की टीम, समाज के सारे वर्ग, हमारे ऑब्जर्वर महोदय, हमारे संयुक्त निर्वाचन पदाधिकारी महोदय, सबका उद्देश्य केवल एक ही है कि सुबह उठे हैं, सबको जगाना है और सुबह इसलिए निकलना है कि यही वो टाइम है जब आपको वोट डालने जाना है। इसलिए सुबह से अगर निकलें और जल्दी से जल्दी अपना वोट डालकर लोकतंत्र के इस महापर्व में, जैसा कि चुनाव का पर्व और देश का गर्व, तो आप वोट डालकर इसे देश का गर्व बनाएँ।
रैली के माध्यम से करीब 100 किलोमीटर की दूरी ढाई घंटे में पूरी कर ली गई। इस दौरान रास्ते में करीब 24 गाँव के लोगों को अधिक से अधिक मतदान में हिस्सा लेने की अपील की गई। इस दौरान ऑब्जर्वर आस्थानंद पाठक ने कहा कि हम सभी सौभाग्यशाली हैं जिनको मतदान करने का अधिकार प्राप्त है। अतिरिक्त मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी नीलेश क्षीरसागर ने भी बाइक रैली के माध्यम से नागरिकों से अधिक से अधिक मतदान करने की अपील की।
प्रयास किए जा रहे हैं। इसके तारतम्य में आज भी यहाँ रायपुर कलेक्ट्रेट से आरंग तक का एक बाइक रैली भी रखा गया है। हालाँकि लगातार पिछले तीन चार महीनों में नक्सल विरोधी गतिविधियों के कारण पूरे हम उसमें बहुत अच्छे से और सिक्योरिटी कंसर्न्स को लेके पूरी तैयारी की है। सी जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस की टुकड़ी अभी प्राप्त हो गई है। इसके साथ साथ हेली ड्रॉपिंग और जो पुल शिफ्ट करने की भी प्रक्रिया की गई है। तो इस लोकसभा में भी इसी तरह से इंसिडेंट फ्री और अच्छे चुनाव हो जाएंगे।
स्वीप एक्सप्रेस के चारों तरफ मतदाता जागरूकता से जुड़े पोस्टर और फोटोग्राफ्स लगाए गए थे। इसमें लोक कलाकार सवार थे। बाइक रैली में अधिकारी कर्मचारियों के अलावा आम नागरिकों ने भी बढ़ चढ़कर भागीदारी दी।